हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z six Android mobile phone में आप जो है थ्री बटन navigation सेटिंग को इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये three button navigation setting enable करने के बाद आप इसे कैसे यूज़ कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। और यहाँ पर सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ये ऑप्शन मिल जाएगा, जेस्चर पर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में सिस्टम नेविगेशन का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम नेविगेशन के इस पेज में आपको इस पेज को ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है तो आपको ये थ्री बटन नेविगेशन दिखाई देगा, ठीक है, ऑप्शन। इसके सामने वाले सर्कल पे आपको टिक मार्क लगा लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल फ़ोन के बॉटम साइड पे यहाँ पे कहीं पर भी थ्री बटन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे हैं। जैसे मैं इस ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे थ्री बटन यहाँ पे शो होने लग जाएंगे। ये आप देख सकते हैं थ्री बटन यहाँ पे शो होने लग गए। अब आप इसका जो है बैक बटन से बैक पेज पे कर सकते हैं, होम स्क्रीन बटन से होम स्क्रीन पे ले जा सकते हैं और ओवरव्यू बटन से अपने फ़ोन को ओवरव्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है थ्री बटन navigation सेटिंग आप इस तरीके से इनेबल कर सकते हैं और इसे इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको जो इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप जो है थ्री बटन navigation सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है कि मोबाइल का आपको जो है सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन दिखाई देता है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम नेविगेशन, ठीक है। सिस्टम नेविगेशन आप यहाँ पर जो है टाइप कीजिए, सिस्टम नेविगेशन इस तरीके से, तो आपको नीचे ये सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप जो है सर्च बार में आ, सिस्टम नेविगेशन आप टाइप करेंगे तो स्पेलिंग को आपको जो है मिस्टेक नहीं करना है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे यहाँ पर तो आपका नीचे की साइड में ऑप्शन शो नहीं होगा, ठीक है। इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपका जब ये सिस्टम नेविगेशन ये ऑप्शन शो हो जाता है तो इसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है डायरेक्ट इस सिस्टम नेविगेशन के इस पेज में ले आता है और यहाँ पर आपको जो है थ्री बटन नेविगेशन का ये ऑप्शन मिल जाता है। तो इसे आप जो है शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं।